प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को साल में दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तें दी जाती है। अब सरकार द्वारा बहुत सारे किसानों को सरकारी नोटिस भेज रहा है कि आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत पात्र नहीं है। इस योजना के माध्यम से अभी तक जितना भी किस्त मिला होगा उतना सारा किस्त सरकार को वापस करना होगा। इस वीडियो में जानेंगे किन किन किसानों को पैसा रिफंड करना है और पीएम किसान सम्मान निधि योजना का इस साल का आने वाला पहला किस्त यानी कि आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां किस्त किन किन किसानों को नहीं मिलने वाला है, सारे डिटेल आप लोग को इस वीडियो में हम बताएंगे। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। जब भारत सरकार द्वारा पीएम किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत की गई थी तब पीएम किसान सम्मान निधि योजना में रजिस्टर करने के लिए बहुत आसान था। तब भारत सरकार द्वारा टर्म एंड कंडीशन कड़क नहीं थे, इसकी वजह से बहुत सारे किसानों ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना में अपना रजिस्टर करवाया था। जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना में एलिजिबल नहीं थे, ऐसे किसानों ने भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना में रजिस्टर किया था और भारत सरकार द्वारा ऐसे किसानों का भी डेटा अप्रूव कर दिया था और भारत सरकार द्वारा ऐसे किसानों को पैसा भेजा गया था। तो अब भारत सरकार द्वारा ऐसे किसानों के पास पैसा वापस लेने जा रही है। जिन किसानों को पैसा वापस करना है, ऐसे किसानों को पैसा वापस करने के लिए ऑफलाइन और ऑनलाइन की सुविधा दी गई है। आप लोग को इस वीडियो में हम बताएंगे कैसे आप लोग ऑफलाइन के माध्यम से पेमेंट पे कर सकते हैं और ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट पे कर सकते हैं। और पीएम किसान सम्मान निधि योजना में जो किसान एलिजिबल नहीं है, ऐसे किसानों के लिस्ट भारत सरकार द्वारा जारी कर दी गई है। जो किसान टैक्स पेयर है, ऐसे किसान को पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पैसा आने वाले समय में नहीं मिलेगा और ऐसे किसानों को पैसा अभी तक मिला होगा, ऐसे किसानों को पैसा वापस सरकार को करना होगा। और जो गवर्नमेंट जॉब करता होगा, ऐसे किसान को पैसा वापस करना है और उन्हें आने वाले किस्त नहीं मिल पाएगी। और जिनके पास पाँच एकड़ से ज़्यादा ज़मीन होगी, ऐसे किसानों को पैसा वापस करना है और ऐसे किसानों को आने वाला पैसा नहीं मिल पाएगा। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना में पैसा लेने के लिए हकदार नहीं है, यानी कि पात्र नहीं है, ऐसे किसानों ने भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था। भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा जांच करने पर ऐसे किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लेटर भेजा जा रहा है। ऐसे किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना का अभी तक जितना भी किस्त मिला होगा उतना किस्त भारत सरकार को वापस करना होगा।
अभी तक पूरे भारतवर्ष में पीएम किसान सन्मान निधि योजना का लेटर बहुत सारे किसानों को मिल चुका है और ऐसे बहुत सारे किसानों ने पीएम किसान सन्मान निधि योजना का पैसा वापस कर भी दिया है। यदि मित्रों आप लोग भी एलिजिबल नहीं हो गए और अभी तक आप लोग के पास लेटर नहीं आया होगा, यदि आप लोग पीएम किसान सन्मान निधि योजना में एलिजिबल नहीं है तो कैसे आप लोग आपका स्टेटस चेक कर सकते हैं। इसके लिए मित्रों आप लोग को सबसे पहले यहाँ पर गूगल सर्च करना है। यहाँ पर आप लोग को टाइप करना है पीएम किसान। उसके बाद आप लोग के सामने फर्स्ट लिंक आ जाएगी, यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद पीएम किसान सन्मान निधि योजना की ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन मिल जाता है रिफंड ऑनलाइन, तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे
उसके बाद आप लोग को यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे। आप लोग को यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, if not paid earlier then select this option the amount online now, तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद आप लोग को यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, अकाउंट नंबर, आधार नंबर और मोबाइल नंबर। इनमें से आप लोग को सिलेक्ट करना है। जैसे आप लोग सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आप लोग को यहाँ पर नंबर एंटर करना है।
उसके बाद यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे। उसके बाद गेट डेटा पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लोग के सामने ऐसा लिखा आएगा something went wrong with captcha. यहाँ पर मित्रों जो भी आप लोग को कैप्चा दिखाया जाएगा आप लोग यही कैप्चा फिल करेंगे। हर बार आप लोग को ऐसा ही लिखा आएगा, इसलिए आप लोग को ये कैप्चा नहीं फिल करना है। तो आप लोग को क्या करना है, इस कैप्चा को यहाँ पर दबा के रखना है। उसके बाद आप लोग के सामने इस तरह से मेनू आ जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ओपन न्यू टैब, तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग के सामने न्यू टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग को दूसरा कैप्चा शो किया जाता है, यही कैप्चा आप लोग को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर गेट डिटेल वाला आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग के सामने आपका स्टेटस यहाँ पर आ जाएगा। यदि आप लोग एलिजिबल नहीं होंगे तो इस तरह से यहाँ पर लिखा आएगा you are not eligible for any refund amount.
यदि यहाँ पर आप लोग की डिटेल शो होती है तो आप लोग को पीएम किसान सन्मान निधि योजना का जितना भी किस्त मिला होगा उतना किस्त आप लोग को सरकार को वापस करना होगा।
PM किसान सन्मान निधि योजना में जो किसान एलिजिबल नहीं होगा ऐसे किसानों को पीएम किसान सन्मान निधि योजना का लेटर भेजा गया है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय उत्तर प्रदेश कृषि निर्देशक। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को पत्रक क्रमांक नंबर दिया जाता है, यहाँ पर पीएम किसान लिखा जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग को ईयर्स दिया जाता है 2022 2023 दिए। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर दिनांक मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग को नोटिस में लिखा जाता है पीएम किसान सम्मान निधि योजना अंतर्गत अपात्र डुप्लीकेट आयकरदाता लाभार्थियों से अनियमित रूप से प्राप्त की गई धनराशि रिफंड यानी कि वसूली निर्धारित खाते में जमा कराए जाने के संबंध में। उसके बाद यहाँ पर पीएम किसान सम्मान निधि योजना में रजिस्टर किसान का नाम दिया जाता है, उनका पिता का नाम दिया जाता है, उनका आधार कार्ड नंबर यहाँ पर दिया जाता है, उनका खाता नंबर यहाँ पर दिया जाता है और उनका पता यहाँ पर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर संक्षिप्त में लिखा जाता है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत निर्धारित मानक के अनुसार आप आयकरदाता होने के कारण आपको अपात्र पाया गया है। इस कारण से भारत सरकार से जारी निर्देशों के क्रम में आपके खाते में भारत सरकार द्वारा भेजी गई धनराशि दस हजार रुपये की पाँच किस्तें वापस की जानी है। यह धनराशि कृषि निदेशालय के पत्रक 124 दिनांक सोलह सात दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में निम्नलिखित खाते में वापस की जानी है। किसान को इस खाते में पैसा वापस किया जाना होता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं खाता नाम director agriculture and finance control UP, यानी कि आप लोग जिस भी स्टेट से होंगे आप लोग को यहाँ पर आपका स्टेट का नाम मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे बैंक का नाम वो शाखा, यहाँ पर शाखा का नाम दिया जाता है, यहाँ पर अकाउंट नंबर दिया जाता है और यहाँ पर आप लोग को आईएफएससी कोड नंबर दे दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर ऐसा लिखा जाता है, धनराशि उपरोक्त खाते में जमा कर जमा पर्ची अधोहस्ताक्षरी कार्यालय में जमा कराए। धनराशि न जमा करने पर आपके विरुद्ध नियमानुसार वसूली की कार्यवाही की जाएगी, जिसके लिए आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। जिस अधिकारी द्वारा जो पत्र भेजा जाता है आपके पते पर, उनकी सिग्नेचर आप लोग को यहाँ पर मिल जाएगी। यदि आप लोग को पीएम किसान सम्मान निधि योजना का इस तरह का लेटर मिला होगा तो यहाँ पर आप लोग को अकाउंट नंबर दिया जाता है। यदि आप लोग ऑफलाइन के माध्यम से पेमेंट सबमिट करना चाहते होंगे तो आप लोग सबमिट कर सकते हैं, और आप लोग ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट सबमिट करना चाहते होंगे, आप लोग को हमने आगे बताया, आप लोग की डिटेल चेक करने के बाद यदि आपकी डिटेल शो होती है उसके बाद आप लोग को ऑनलाइन रिफंड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोग आसानी से ऑनलाइन पेमेंट रिफंड कर सकते हैं। आशा करता हूँ मित्रों आप लोग को हमने पीएम किसान सम्मान निधि योजना में जिन किसानों को पेमेंट रिफंड करना है उनकी डिटेल कैसे आप लोग चेक कर सकते हैं, और पीएम किसान सन्मान निधि योजना की ओर से आप लोग को लेटर भेजा जाता है, लेटर आप लोग को किस तरह से मिल जाता है, आप लोग को सारी डिटेल यहाँ पर हमने बता दी है। आप लोग को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने मित्रों के साथ। मन में अगर किसी भी तरह का सवाल या कन्फ्यूजन या सुझाव होगा आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा या तो सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग भूल गए होंगे तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर दबा दीजिए ताकि हमारी ओर से अपलोड की जाने वाले वीडियो की लिंक आप तक पहले पहुंच पाए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.